नमस्कार यूफोर यूवाइस में आपका स्वागत है सबसे पहले अबित के हेडलाइन्स ऐलोसी पर पाक आर्मी की बढ़ती सक्रियता पर सेना प्रमुक का बयान बोले चिंता की कोई बात नहीं आरेस पूरा में तेज रफ़तार मेनी बस पल्टी साथ जखमी भाजपा ने खतम कर दी जमू कश्मीर के पहचान भावनाओं को दरकिनार कर बनाया बेवकूफ कहा कॉंगरस ने राहूल गांदी को विशेश विबान भेजूँगा कश्मीर आए हकीकत चाने फिर बयान दे कहा राज़ेपाल मलिक ने और अब समाचार विस्तार से नियंतरन रेखा पर पाकिस्तानी सेना की बढ़ती सकरियता को लेकर सेना परमुक जनरल विपिन रावत ने मंगलवार को बयान दिया उन्होंने कहा कि अगर वो नियंतरन रेखा पर सुरक्षा बलों की सकरियता बढ़ाना चाहते हैं तो ये उनका फैसला है उन्हें कहा कि सभी देश एहतियात के तोर पर तैनाती करते हैं उन्हें कहा कि हमें इसके बारे में बहुत चिंतित नहीं होना चाहिए जहां तक सेना और अन्ने सेवाओं का सवाल है हमें हमेशा तया रहना होगा अनुचे 377 हटाए जाने के बाद से पैदा हुए हालातों पर सेना प्रमुक विपिन रावत ने कहा कि कश्मीर के लोगों के साथ हमारी बाचीत पहले की तरह सामाने है हम पहले भी उनसे बिना बंदूग के मिलते थे साथ ही कहा कि अगर सब ठीक रहता है तो हमारी मुलाकात पहले की तरह ही होगी आरसपूरा क्शेतर के जसोर गाउं के पास यातरी बस के पलट जाने से उसमें सवार साथ लोग अंभी रूप से जखमी हो गए बताया जा रहा है कि यातری बस जंमू से गाउं जसोर की ओध जा रही थी कुलिया के पास चालक ने मिनी बस को कंडूक्टर के हवाले कर दी और बस से उतर गया कंड़क्टर मिनी बस को बहुत तेज दोडा रहा था इस बीच मिनी बस का संतूलन बिगड गया और वो सड़क पर परड़ गई इसमें बस में सवाय यातियों में चीक पुकार मच गई यातियों की चीक पुका सुनकर आसपास के लोगों ने हाथसे के बारे में पुलीस को सूचना दी पुलीस ने घटना स्थल पर पहुंचकर जखमी यातियों को गरामीनों की मदद से बस से बाहर निकाला और इलाज के लिए उबजिला हस्पताल पहुंचाया जहां से डॉक्टरों ने पांच घायलों की घंभीर हालत देखते हुए प्रात्मी कुपचार के बाद उनको जम्मू मेडिकल कॉलेज रैफर कर दिया गया पुलीस ने इस संबन्द में मामला दर्च कर बस को कबजे में ले लिया है अनुचे 370 को हटाया जाने के बाद उत्पन हुए हालात के लिए परदेश कॉंगरिस ने भाजपा की नीतियों को जिम्मेदा ठहराया है परदेशा अधिक्ष जी एमीर ने कहा कि भाजपा ने देश से जम्मू कश्मी के पहचान को खत्म कर दिया है और समध धानिक तरीके और सत्ता का दुरूपयोग करके अनुचे 370 को हटाया गया है जम्मू कश्मीर और रद्दा को केंद शासित राजज्यों में बांट कर इसका विभाजन कर दिया गया है जम्मू कश्मीर की पीडी को भविश्य में गंभीर चुनोतियों का सामना करना पड़ेगा जम्मू में सोंबार को मीर के आवाज़ पर हुई बैठक में जम्मू कश्मीर में मोजूदा राजनीतिक और सुरक्षा परिदेशे पर चर्चा की गई मीर ने कहा कि भारतिय सवीदान के तहट जम्मू कश्मीर को विशेश दर्जा हासिल था लेकिन भाज़पा ने एक साजिस के तहट इसे केंदर शासित राज़ करके सभी अधिकार खत्म कर दिये हैं भाज़पा ने खास तोर पर S.C.S.T. O.B.C. युवाओं के लिए एक राश्ट्री स्थर पर दाख खिले और नोकरियों में कठिन पतिस परदा से गुजरना पड़ेगा भाज़पा ने जम्मू की भावणाओं को दरकिनार करते हुए लोगों को बेवकूफ बनाने का काम किया है उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में डोगरा की अपनी पहचान थी लेकिन अब केंदर शासित राज़ब बनाने से ये पहचान खत्म हो गई है जमू कश्मीर को तोनने से पहले यहां के लोगों को भाचपने विश्वास में नहीं लिया क्शेत्री स्थर के नेताओं को घरों में कैद किया गया है देश दुनिया में जमू कश्मीर के मौझूदा हालात और लोगों के विरोध को नहीं दिखाया जा रहा है जमो कश्मीर की एक बड़ी आबादी केंद सरकार के फैसले के खिलाफ है कॉंग्रिस स्थिती पर नज़र रखे हुए है और लोगों के पास जाकर उन्हें जागरू किया जाएगा उन्हें सरकार से मांगी की क्षेतरिये नेताओं पर लगाई पावंदियों को हटाया जाए जमू किश्मीर के राज़पाल सत्यपाल मलिक ने कहा है कि वो कॉंग्रिस नेता राहुल गांदी के लिए एक विमान भेजएगे ताकि वो गाटी का दोरा कर यहां की जमीनी हकिकत को जान लें राजपाल ने सोवार को ये बयान राहुल गांदी की उस टिपनी पर दिया है जिसमें राहुल गांदी ने कहा था कि कश्मीर घाटी में हिंसा की खबरें हैं मलिक ने कहा कि राहुल गांदी को अपने एक नेता के विवहार के बारे में शर्मिंदा होना चाहिए जो संसद में मूर्खो की तरह बात कर रहे थे मैंने राहूल गांदी को यहां आने के लिए आमंतित किया है मैं उन्हें एक विमान भेजूँगा आप सिती का जायजा ले और फिर बोले आप एक जिमेदार व्यक्ती हैं और आपको इस तरह से नहीं बोलना चाहिए वो कश्मीर में हिंसा के बारे में कुछ निताओ और मीडिया के बयानों पर रिपोर्टरों के एक सवाल का जवाब दे रहे थे मालूम हो कि शनिवार की रात को राहूल गांदी ने कहा कि जम्मु कश्मीर से ये वहां की हिंसा के बारे में कुछ रिपोर्ट आई थी और परधार मंतरी नेंदे मोधी को इस मामले पर पारदर्शी तरीके से चिंता व्यक्त करनी चाहिए इसे के साथ अभी तक के बुलिटर में इतना ही दीजाए इजाज़त और देखते ही यूफरी वाइस नमस्कार